हे गाइस, जय हिंद। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी फैमिली 24 by 7 CA Zone में। तो आज की जो आपकी क्लास है रीजनिंग की क्लास होने वाली है। तो चलिए without wasting time class start करते हैं। क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक चीज़ डिस्कस करना चाहूँगा कि जो आपको ई बुक दिख रही है इसके साथ आपको क्या-क्या मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूँ, जिससे आपको चीज़ें जो है वो क्लियरिटी बनी रहे। और अगर आपको यूज़फुल लगे, आपके मतलब की चीज़ लगे, तो आप इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जाके ले सकते हो। सिक्सटी रुपीज़ का है, बट इसमें आपको जो कंटेंट मिलेगा, जितना कंटेंट मिलेगा वो इनफ है। मतलब सिक्सटी रुपीज़ से अगर आप कंपेयर करोगे तो काफ़ी कुछ आपको देखने को चीज़ें मिल रही हैं। ओके, सो यहाँ पे आपको रीजनिंग का हर एक टाइप का मिल जाएगा क्वेश्चन, और सॉल्यूशन वाली वीडियो आप देख सकते हो। नीचे आपको दो, अ, मास्टर क्लास दिख रही हैं जो ई बुक की है। इसमें आपका मेंटल एप्टीट्यूड के लिए एक अलग मिल जाएगा और रीजनिंग के लिए एक अलग मिल जाएगा। तो दो वीडियोस आपको मास्टर क्लास एज आ मिल जाएंगी। करंट अफेयर्स आपको मिल जाएगा और जो कंप्यूटर की ई बुक है वो भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी, जिसमें top 250 plus important questions, most important questions आपके एंट्रेंस एग्जाम पे बेस्ड जो है चीज़ें दी गई हैं। तो अगर आप चाहें तो इसको डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक है वहाँ पे दिया हुआ है, उसको चीज़ को जाकर ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना यहाँ पे आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन आपका है, if zone is equals to आपको कुछ इस तरीके से लिखा गया है, तो आपको बताना है कि एल एम पी के कैसे लिखा जाएगा। तो अगर आप देखें, Z में माइनस वन करके Y, O में माइनस वन करके N, N में माइनस वन करके M and similarly E में माइनस वन करके D। तो L में माइनस वन करेंगे क्या बनेगा K, M में माइनस वन करेंगे तो क्या बनेगा L, P में माइनस वन करेंगे तो क्या बनेगा O, और K में माइनस वन करेंगे तो बनेगा J। ठीक है, तो यहाँ पे इस तरीके से आपका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ए आंसर करेक्ट है, आगे बढ़ते हैं। If Z is equals to twenty seven, P is equals to seventeen, then H is equals to. अब अगर आपको इसकी प्लेस वैल्यू पता है तो बहुत ही आसानी से आपको चीज़ें पता चल गई होंगी कि सर Z की प्लेस वैल्यू होती है ट्वेंटी सिक्स, इसमें प्लस वन करके हमने लिख दिया है ट्वेंटी सेवन। सिमिलरली P की वैल्यू होती है सिक्सटीन, इसमें प्लस वन कर देंगे तो ये हो जाएगा सेवनटीन। ठीक है, तो यही चीज़ हमारा लग रहा है इसमें। तो हम h की प्लेस वैल्यू होती है eight plus one, that means nine. ठीक है, जो भी चीज़, जो भी आप जो तरीका है सॉल्व करने का, जैसे कि इसमें इम्प्लीमेंट हुआ फर्स्ट वाले में, वही चीज़ आपको सेकंड वाले में भी इम्प्लीमेंट करनी है पहले, कि वेरीफाई करना है कि हाँ जो आपने कॉन्सेप्ट समझा है या पकड़ा है कि ये ट्रिक लगेगी वो ट्रिक लगेगी, वो ट्रिक वो कॉन्सेप्ट दोनों में ही एप्लीकेबल होना चाहिए, तभी आपको तीसरे वाले या क्वेश्चन में जो दिया है उसमें अप्लाई करना है। ऐसा नहीं है कि आपने फर्स्ट में किया और फिर डायरेक्ट आपने जंप मार दिया आंसर पे, हो सकता है आंसर गलत भी हो जाए। ठीक है, तो चांस और रिस्क मत लीजिएगा, एग्जामिनर आपसे ज़्यादा चालाक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड, आप देख सकते हो इसमें थोड़ा सा मैंने चीज़ें उल्टा लिख दी है, बट कोई नहीं, आपको समझ में आ जाएगा कि अगर इस तरीके से क्वेश्चन बनेगा तो कैसे बन सकता है। If Delhi is related to India then Philippines is related to, तो आप यहाँ पे देख सकते हो किससे रिलेटेड है फिलीपींस, मनीला से। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से मेरे को मनीला यहाँ पे लिखना चाहिए क्योंकि मनीला कैपिटल है फिलीपींस का, जैसे कि दिल्ली कैपिटल है इंडिया का। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आगे बढ़ते हैं। I hope so ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर आपका बनेगा। देखिए ये एक क्वेश्चन है, इसमें आप देखेंगे normal if E E R M A is related to Meera then O R M A is related to, तो ऐसा नहीं है कि आपको ई को एम लिखा गया है या ई को ई लिखा गया है, आर को, कुछ भी कॉन्सेप्ट आपको पकड़ में नहीं आएगा इसमें अगर आप देखने की कोशिश करोगे। ऐसे क्वेश्चन में आप देखोगे तो इसका जो है वो सही करके स्पेलिंग जंबल पजल वर्ड्स दिए हुए हैं लेटर्स, और उससे हमने एक वर्ड बनाना है तो मीरा बन गया। सिमिलरली अगर आप यहाँ पे देखोगे क्या बन जाएगा, Roma, R O M A, Roma, got it. तो इस तरीके से भी नॉर्मल डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकते हैं। प्रैक्टिस आपको हर तरीके से मैं करवा रहा हूँ और आपको करनी है प्रैक्टिस। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, फिफ्टीन को लिखा गया है थर्टी वन, तो थर्टी को क्या लिखा जाएगा? तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे, अगर फाइव प्लस वन हम करें six into five plus one, ऐसे अगर देखें ठीक है थर्टी वन आ रहा है, ठीक है। इसमें हम देखें तो थ्री इंटू ज़ीरो करेंगे तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा, ऑप्शन में आपका अवेलेबल नहीं है, मतलब दूसरा कॉन्सेप्ट लगेगा। क्या लगेगा, फिफ्टीन से ही लीजिए, fifteen into two plus one, ये भी आएगा थर्टी वन। इसका मतलब thirty into two plus one कितना आ जाएगा, सिक्सटी वन। तो आपका ये डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा है question number six. Pointing toward a girl, Ram said she is my wife's only daughter's mother. How is Ram related to that girl? इसमें आपको अपने आप को सपोज करके करना है जब ये फैमिली एंड रिलेशन वाला क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो सपोज आप हो ये और एक यहाँ पे गर्ल है जिसको आप पॉइंट आउट करके कुछ बोल रहे हो। क्या बोल रहे हो कि she is my wife's, मेरी पत्नी की, माई वाइफ्स ओनली डॉटर्स, मेरी पत्नी की एकमात्र लड़की की माँ है।
मतलब अब कौन है ये? ये इसकी वाइफ ही तो हुई, ठीक है। तो देखिएगा आप इसको समझिएगा एंड I am sure कि आपको ये समझ में आएगा। वाइफ इसका आंसर होगा। राम जो है कैसे, Ram related to that girl, तो यहाँ पे सॉरी आप हस्बैंड कर लीजिए। राम, यहाँ पे राम का रिलेशन पूछा गया है कि राम जो है वो उस लड़की का या गर्ल का क्या है, तो राम कैसे रिलेटेड है, राम जो है वो हस्बैंड है, ठीक है। और गर्ल क्या है, how is girl related to Ram, तब आप बोलोगे वाइफ है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम यहाँ पे, ऑप्शन आपका डी वाला सही होगा, थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन पे हम चले तो फोर फाइव सिक्स को लिखा गया है one twenty, one twenty nine को लिखा गया है एटीन, एट नाइन्टी को क्या लिखा जाएगा। तो ऐसे जब क्वेश्चन आए ना, आपको कुछ चीज़ें करके देखनी है। हो सकता है इनको प्लस करके कुछ इंटू किया गया हो तभी आया हो, हो सकता है इन्हीं को इंटू कर दिया गया हो, हो सकता है प्लस करके लिखा गया हो, हो सकता है स्क्वायर करके प्लस लिखा गया हो। तो ये आपको करके देखना है तभी पता चलेगा, ठीक है। जैसे कि अब यहाँ पे देखोगे four into five into six, it will give you one twenty. ये चीज़ आप सेकेंड वाले से वेरीफाई करिए। One into two into nine gives you eighteen. That means कि हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो सही है, मल्टीप्लिकेशन का कॉन्सेप्ट है। अब इसमें क्योंकि बॉस जीरो है तो एट इंटू नाइन तो सेवेंटी टू हो जाएगा, बट अगर ज़ीरो से इंटू करेंगे तो क्या आ जाएगा, ज़ीरो। तो आपका ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करके हमें मोटिवेशन ज़रूर दें। नेक्स्ट अगर हम देखें यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, if eleven is equals to one three three one है तो एट का जो रेशियो है इसका वैल्यू निकालनी है हमें। तो आप अगर देखोगे तो ये eleven into eleven into eleven मतलब इलेवन का क्यूब अगर होगा तो यहाँ पे तेरह सौ इकतीस आएगा, थर्टीन थर्टी वन। सिमिलरली यहाँ पे हमको एट का क्यूब निकालना है तो eight into eight into eight निकाल लेके हमारा क्या आ जाएगा, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व आंसर बन जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है, फिर t is equals to eighty दिया हुआ है, a is equals to four, then y is equals to आपको निकालना है। तो सामने से आप अगर देखोगे कि टी की प्लेस वैल्यू क्या होती है, ट्वेंटी होती है। इसमें अगर हम इंटू फोर करेंगे तो हमारा एट्टी बनता है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट हमने फर्स्ट वाले से पकड़ा है, देखते हैं अगले में इंप्लीमेंट होगा कि नहीं। ए की प्लेस वैल्यू होती है वन इंटू फोर करेंगे तो it will gives you four, that means कि यही कॉन्सेप्ट लगेगा। तो y की प्लेस वैल्यू क्या होती है, ट्वेंटी फाइव और इंटू क्या कर देंगे फोर, तो क्या दे देगा हंड्रेड, ठीक है। हमारा option number B correct answer हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, question number ten, if Tom is equals to यहाँ पे लिखा गया U P N, P Y Z को क्या लिखा जाएगा।
तो अगर आप यहाँ पे देखोगे, हमने अभी इससे पहले देखा था उसमें माइनस वन हो रहा था, इसमें क्या हो रहा है, प्लस वन। टी के बाद यू आता है वो लिख दिया, ओ के बाद पी आता है वो लिख दिया, एम के बाद एन आता है वो लिख दिया। सिमिलरली यहाँ पे पी के बाद क्या आता है, क्यू लिख देंगे, वाई के बाद क्या आता है, जेड लिख देंगे, जेड के बाद क्या आता है तो ए लिखोगे आप लोग, ठीक है। जेड के बाद पूछेगा तो वापस से वो रिवर्सिंग जो है ना वो चालू हो जाएगी, रीऑर्डरिंग। तो यहाँ पे option number A correct answer आपका हो जाएगा। Next moving on question number 11। इसमें आपको मैं अभी समय दे रहा हूँ, आप लोग सोचिए कि इसमें कितने ट्रायंगल होंगे। And I am very sure कि आपके जो ट्रायंगल्स निकलेंगे वो गलत निकलेंगे। अगर सही निकलते हैं तो वेरी गुड, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अगर यहाँ पे हम देखें, I hope कि आपने देख लिया होगा, काउंट कर लिया होगा कि कितने ट्रायंगल्स इसमें बन रहे हैं। नहीं तो वीडियो को पॉज करके थोड़ा सा काउंट कर लें, फिर मैं यहाँ पे सॉल्यूशन तो बताने जा ही रहा हूँ, तो आप उस चीज़ को समझिएगा ज़रूर। जब ऐसे आपका बन के आए क्रॉस में और एक स्क्वायर बॉक्स हो, उसमें पूछा जाए कि कितने ट्रायंगल हैं, आपको ये गिनना है, ये वन, ये टू, ये three and this is your four. चार हमारे पास ट्रायंगल हैं, लेकिन हमको क्या करना है, इस फोर में इंटू टू करना है, तो हमारा ये कितना हो जाएगा, एट। कॉन्सेप्ट क्या है, जितने भी ये अगर स्क्वायर में ये हमारा ऐसे करके जब आता है तो हमको ये चीज़ वन टू थ्री फोर ऐसे गिन लेनी है, जितने भी बने फोर फाइव सिक्स सेवन एट जितने भी बने उसमें इंटू टू कर देना है, तभी वो आपका नंबर ऑफ ट्रायंगल्स देगा एट। ठीक है, तो अब ये मैंने बहुत छोटा सा एग्जाम्पल लिया है, इसमें आपको एक बार यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे कि चार तो आपको दिख ही रहा होगा, पांचवा ये जो है आपका ये है, ठीक है, छठा आपका ये है, ठीक है, सातवां आपका ये है सेवेंथ वाला, and last but not the least eighth one आपका ये साइड है। ठीक है, तो I hope so कि आप में से बहुतों ने इस चीज़ को समझा होगा और आगे से ध्यान रखिएगा कि कैसे हम यहाँ पे निकालते हैं नंबर ऑफ ट्रायंगल जब यहाँ पे हमारा जो स्क्वायर है उसके अंदर कुछ लाइन वगैरह बना के दी जाती है चीज़ें। ये देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तो if thirteen is equals to four, eighty nine is equals to seventeen, तो सिक्सटी इज इक्वल्स टू क्या होगा। बहुत ईजिली आप देख सकते हो, वन प्लस थ्री करेंगे तो फोर आ जाएगा, इसमें एट प्लस नाइन करेंगे तो कितना आ जाएगा सेवनटीन। सिमिलरली अगर हम यहाँ पे सिक्स प्लस जीरो करेंगे तो कितना आ जाएगा सिक्स, तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर बन जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के लिए। आगे बढ़ते हैं, if dog is related to barking then birds are related to. साफ समझ में आ रहा है कि जो उनकी वॉइसिंग का तरीका है, जो बोलने का तरीका है, उसको दर्शाया गया है। तो flying, sorry, dog is related to barking, तो birds are related to chirping. कैसे बोलती हैं, चर्प करती हैं, राइट, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, If A Z B Y is written as Z A Y B then how is C X B U written in that language. तो इसमें आप लोग को लगेगा कि अच्छा इसमें हो सकता है ना कि, अ, अपोजिट पेयर्स दिया हो, तो ऐसा नहीं है। ऑप्शंस में आपको अपोजिट पेयर का आंसर नहीं मिलेगा, ठीक है। जैसा कि आप देखेंगे कि ए को लिख दिया जेड, जेड को लिख दिया ए, बी को लिख दिया वाई, वाई को लिख दिया बी। कैसे? क्योंकि ये अपोजिट पेयर्स हैं। ए का जेड जो है अपोजिट पेयर है और बी का वाई अपोजिट पेयर है, तो ऐसे अपोजिट लिख दिया गया है। बट नो, ऐसा नहीं लगा है, ठीक है, क्योंकि अगर हम एस में लगाएंगे तो सी का अपोजिट पेयर होता है एक्स, एक्स का अपोजिट पेयर होता है सी, बी का अपोजिट पेयर वाई और यू का अपोजिट पेयर एफ। तो एक्स सी वाई एफ यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आंसर तो आपको मिल रहा है यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, एक्चुअली मैंने यहाँ आंसर यहाँ पे रॉन्ग दे दिया है, ये आंसर आप इसको मिटा लीजिए क्योंकि यहाँ पे मैं कॉन्सेप्ट जो है वो कुछ और बताना चाहता हूँ। ये वाला अपोजिट पेयर वाला कॉन्सेप्ट तो आपको बहुत करवा दिया है, ठीक है। यहाँ पे कुछ और कॉन्सेप्ट बताना चाहता हूँ तो उसको समझने की कोशिश करिए, ठीक है। सपोज़ आपका ये ऑप्शन बी नहीं दिया है, कुछ और आंसर ऑप्शन दिया है। यहाँ पे आप सपोज़ कर लीजिए बी ऑप्शन आपका है वाई, नहीं नहीं वाई नहीं, एक्स मानते हैं यहाँ पे, एक्स बी सी टी, ठीक है, ये आप मान लीजिए ऑप्शन। तो हम यहाँ पे अगर हम देखें सी का अपोजिट पेयर क्या होगा, एक्स, एक्स का अपोजिट पेयर सी, बी का अपोजिट पेयर वाई और यू का अपोजिट पेयर एफ। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ऑप्शन में आपको वो नहीं मिलेगा, ठीक है। तो क्या कॉन्सेप्ट लग सकता है वो आप देखिए अब कैसे। यहाँ पे बस जो हमारा फर्स्ट टू लेटर्स है ना, first two first two, two letters को इंटरचेंज करके लिखा गया है। जैसे कि ये ए जेड है, ए जेड को क्या लिख दिया गया है, जेड को इधर, ए को इधर, वाई को इधर, बी को इधर। सिमिलरली एक्स को इधर लिखेंगे, सी को इधर लिखेंगे, यू को इधर लिखेंगे और बी को इधर लिखेंगे, ठीक है। तो एक्स सी यू बी ये आंसर आपका बताना चाह रहा हूँ मैं, और ये पैटर्न बताना चाह रहा हूँ। बाकी वो जो अपोजिट वाला दिया था उसको तो आप पकड़ ही लोगे क्योंकि वो तो मैंने प्रैक्टिस आपको करवाई दी है, ठीक है। यहाँ पे आपको ये कॉन्सेप्ट बताना चाह रहा था। Next question number 15, if happiness is related to joy then eagerness is related to. देख सकते हैं आप यहाँ पे सिनोनिम काइंड ऑफ यहाँ पे बात की गई है। तो ईगरनेस जो है वो आपकी किससे रिलेटेड है, एक्साइटमेंट से, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से भी आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। प्रैक्टिस करते रहिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ई बुक का लिंक मिल जाएगा, मैंने बताया कि इसमें क्या-क्या मिलेगा आपको, तो डेफिनेटली आप ले सकते हो।
और हमको भी थोड़ा सा सपोर्ट कर सकते हो। आपको चीज़ें बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ में आएंगी और यहाँ पे आपको जो एक्सप्लेनेशन मिलेगा वीडियो में वो भी ऐसे मिलेगा कि जैसे बच्चों को समझाया जाता है। तो हर वो बेसिक चीज़ भी आपको बताई गई है कि किस तरीके से आपको अपनी अप्रोच रखनी है किसी क्वेश्चन के लिए, कैसे आपको क्वेश्चंस को टैकल करना है, कैसे डाटा पढ़ना है और किस तरीके से क्या-क्या कॉन्सेप्ट्स आ सकते हैं, क्या रूल्स फॉलो हो सकते हैं, मिरर इमेज, वाटर इमेज और जो हमारा एक डायग्राम आता है, आपको डायग्राम के थ्रू पता करना होता है कि नेक्स्ट जो है डायग्राम क्या बनेगा। तो ऑलमोस्ट मतलब सब कुछ टॉपिक यहाँ पे कवर कर रखा है, हर एक टाइप आपको बताने की कोशिश की गई है। Definitely it will be very useful for you all. और सिर्फ रीजनिंग ही नहीं, आपको मेंटल एप्टीट्यूड भी मिल रहा है इसमें, आपके साथ साथ आपको जो है मेंटल एप्टीट्यूड के साथ साथ आपको करंट अफेयर्स भी मिल रहा है और इसके साथ साथ आपको ई बुक जो है हम कंप्यूटर की भी दे रहे हैं। तो मतलब it's a kind of a छोटा बैच, ठीक है, एक छोटा सा बैच की तरह है आपके लिए। डेफिनेटली आप इसको चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, किसी से ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। अगर आप चाहें, आपको लगता है कि आपको ये पढ़ना चाहिए तो definitely you should go for it, ठीक है। मार्केट में कितनी कितनी महंगी महंगी किताबें अवेलेबल हैं, बट अगर आप चाहें तो उसमें आप चेक कर लीजिएगा, कुछ ना कुछ आपको एक चीज़ें रॉन्ग ज़रूर मिलेंगी, ठीक है। हमने जो यहाँ पे चीज़ें आपको दी हैं उसमें आपको सही आंसर, सही अप्रोच, सही क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। जो अगर किसी क्वेश्चन में गड़बड़ी है तो स्टूडेंट ने हमें बताया तो वहाँ पे हमने उस चीज़ को सही करके भी उस चीज़ को दिया, तुरंत अपने आप से खुद से दिया उनको पर्सनली, ठीक है। और फिर अभी हाल फ़िलहाल में भी सभी स्टूडेंट्स को मेल करके सब चीज़ें दी, बताया उनको कि यहाँ यहाँ से आप ऐसे ऐसे ये चीज़ें जो है अवेल अपने आप को करवा सकते हो। तो डेफिनेटली सिक्सटी रुपीज़ का कॉस्ट है, it's not a very much big deal and I think कि आप अपना एक दिन का पिज़्ज़ा, मतलब पिज़्ज़ा भी साठ रुपये का नहीं आता, बर्गर I can say और मोमो I can say, तो इतना तो आप एक त्याग कर ही सकते हो, ठीक है। मैंने इसीलिए इतना मिनिमम अमाउंट रखा है कि आप लोग खुद से अपनी पॉकेट से वो चीज़ अपना झेल पाओ, अपना देख पाओ, ठीक है। तो गार्जियंस को परेशान करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप अपने से ही देख सकते हो। तो ठीक है, आज की क्लास में फ़िलहाल इतना ही रखते हैं। अगर फैमिली में नए तो फैमिली को सब्सक्राइब करके आप अपना प्यार ज़रूर दीजिए और हमारी फैमिली को सपोर्ट करिए, इसको शेयर करिए। जो भी आपको क्लासेस लगती हैं कि यूज़फुल है, कंटेंट अच्छा है, हम मेहनत कर रहे हैं, अगर आपको हमारा डेडिकेशन दिख रहा है तो इस चीज़ को शेयर ज़रूर करिए ताकि और भी स्टूडेंट्स इस चीज़ का फ़ायदा उठा पाएँ, लुत्फ़ उठा पाएँ और एक सही तैयारी, एक बेहतरीन तैयारी अपने एंट्रेंस एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए कर सकें। आज की क्लास में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ नए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए रिवाइज़ करिए हर एक सेशन को, आपको जो है प्लेलिस्ट में हमारा सब कुछ मिल जाएगा। जय हिंद, जय भारत।